पूरे देश के लिए गहरे दूख और सद्मे की बात है कि आज भारत रत्न प्रणव उकरजी हम सब के बीच में नहीं रहे हैं। आज उनका नस्वर देवी हम लोगों के बीच से चला जाएगा। कई दसकों तक भारतिय राजनेती की शितीज में प्रणव की तरही कांतिवान डहकर प्रणवदा काम करते रहें। चाहे पक्स हो या विपक्स, एजा पार्लामेंटेरियन उनके भासनों ने हमेशा देश को एक अच्छी बहस दी, एक नई दिसा दी, एक नया निर्धार भी दिया। विपक्स में हो या पक्स में नित्यों के निर्धारन की कटू आलोचना करनी हो या स्वयम निती निर्धारन करना हो हर बात में प्रणवदा का कौसल यह दिखाई पड़ता था इतने लंबे सुधिर्ग केरियर के अंदर वित, फिदेश, रक्सा, कॉमर्स, कई सारे मंत्रा लयों पर प्रणवदा की अमीर चाप हम देख सकते हैं और एक भी शती करे बगएर सारवजनिक जीवन में इतना लंबा कंट्यूबिशन करना सायद अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्दी थी प्रणवदा की सबको साथ रखने की कला उनको महारत थी जब सत्ता में थे तो विपक्स के लोगों के साथ तालमल भी ठाने में हमेशा वो काम करते रहें जब विपक्स में रहें तो एक रचनात्मक विपक्स की भूमिका और नेवाने में भी कभी पीछे नहीं हटे कॉंग्रेस को अपने सेवा का माध्यम बनाते हुए प्रणवदा ने एक लंबे समय तक भारती राधनिती को कंट्रिबुट किया समरुद्ध किया एक अच्छा दिसादर्शन किया एक राधनिती में आने वाले हर युवा के लिए प्रेहना दाही रहेगा ऐसा मुझी लगता है और जब वो भारत के राष्ट्रपती बने तो राष्ट्रपती पद की गरिमा को भी बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी राष्ट्रपती भवन को आम आदमी के लिए खोलना ये उनके बहुत बड़ा फैसला था और उन्होंने राष्ट्रपती पद पर रहते हुए भी देश और विदेश सभी जगे अपनी विद्वता, अपना अभ्यासु सभाव और इतियास और अंतराष्ट्रिय मामलों के अपने ज्ञान को उजाकर करते हुए देश का संद्मान हमेसा बढ़ाया परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार राद 10 बजे TV9 भारत वर्षपर